नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि अब इंडियन डिफेंस मिनिस्ट्री ये डिसाइड कर चुकी है कि कौन सी आइटम हमें बाहर से खरीदनी है, कौन सी नहीं, और बाकायदा 101 चीज़ों की लिस्ट भी जारी की गई है। इन्हें नेगेटिव लिस्ट में डाला गया है ताकि इन चीज़ों का अब इंपोर्ट न हो सके और केवल यहीं पर ही ये चीज़ें बने। तो आज हम देखेंगे कि ये सपना हमारा पूरा हो सकता है, क्या हमारी डिफेंस इंडस्ट्री ग्रो कर सकती है और क्या-क्या चैलेंजेस है इसके अंदर, इसी के ऊपर बात करेंगे। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों अब तीन फेजेस के अंदर जो ये 101 चीज़ों की लिस्ट जारी की गई है उनके ऊपर नए रूल लागू होंगे। पहली 69 आइटम है जिसके अंदर water jet fast attack craft से लेके फील्ड आर्टिलरी ट्रैक्टर शामिल है। ये दिसंबर 2020 से लागू होगा। इसके अलावा 11 आइटम है जिनके अंदर व्हील्ड आर्मर्ड फाइटिंग व्हीकल यानी एएफवी से लेके कन्वेंशनल सबमरीन है, ये दिसंबर 2021 से लागू होगा। और बची हुई 21 आइटम जिसके अंदर 40 mm under barrel grenade launcher से long range land attack cruise missile शामिल है, ये दिसंबर 2022 से लागू होगा। और अब कह सकते हैं कि इस लिस्ट के अंदर लो से मीडियम टेक्नोलॉजी आइटम जैसे कि ट्रांसपोर्टेबल रडार, मिनी ट्रक्स अलग-अलग साइज़ के, और साथ ही दोस्तों इसके अंदर हाई टेक्नोलॉजी आइटम जैसे कि Astra mark one beyond visual range air to air missile भी शामिल है, कम्युनिकेशन सैटेलाइट भी शामिल है। तो इसके अंदर सब सिस्टम भी शामिल है और कंप्लीट सिस्टम भी शामिल है। और साथ ही दोस्तों गवर्नमेंट ने यह भी अनाउंस किया है कि अगले पाँच से छः सालों के अंदर हम चार लाख करोड़ के वेपन सिस्टम लोकली खरीदेंगे। यानी इंडस्ट्री को ऐसा नहीं है कि घोषणाएं कर दी है, उसको ऑर्डर भी मिलेंगे। और ये चीज़ें 2020 से 24 के बीच में पूरी तरह से होंगी। तो ऐसे में मिलिट्री इंडस्ट्री को भी पूरी तरह से तैयार हो जाना चाहिए, स्पेशली टेक्नोलॉजी को लेके, और साथ ही ग्लोबल मिलिट्री इंडस्ट्रियल यूनिवर्स को एक हिस्सा बनने के लिए। लेकिन दोस्तों ये हम यह नहीं अभी कह सकते कि हमें सफलता मिल गई, क्योंकि बहुत से चीज़ों के अंदर जब चीज़ें क्लियर हो जाती हैं और उसके बाद में जब असल में काम करना होता है तब प्रॉब्लम आनी शुरू होती है। जैसे कि मिलिट्री ब्यूरोक्रेसी भी है, कॉम्प्लिकेटेड इंस्टीट्यूशनल डायनामिक्स भी हैं, पॉलिटिकल एपैथी भी है, बहुत सी चीज़ें हैं। जब गेम खेली जाती है तब पता चलता है। और दोस्तों इससे पहले भी ऐसा इनिशिएटिव हो चुका है 2005 के अंदर, जब डिफेंस ऑफसेट की बात की गई थी तब भी यही कहा गया था कि ये इंडस्ट्रियल कैपेसिटी को बढ़ाएगा। तब भी बहुत से चेंजेस किए गए थे, डायरेक्ट से इनडायरेक्ट मॉडल को अपनाया गया था ऑफसेट पॉलिसी के लिए।
और कहा गया था कि सारी चीज़ें चेंज हो जाएंगी, लेकिन दोस्तों एक्चुअल में ऐसा नहीं है, थोड़ा बहुत चेंज भी हुआ लेकिन ज़्यादातर चीज़ें वैसी की वैसी ही रही। लेकिन दोस्तों मैं नेगेटिव बात नहीं करना चाहता, मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूं कि हमें केयरफुल होना ज़रूर पड़ेगा। हालांकि अभी जो नीति अपनाई गई है ये टोटली डिफरेंट है पहली वाली से, क्योंकि गवर्नमेंट ने इसके लिए चार लाख करोड़ के ऑर्डर देने का भी फैसला किया है और साथ ही जिन कंपनीज की बात की जा रही है लोकल प्रोडक्शन के लिए, वे पहले भी Make In India के तहत इसके साथ में इन्वॉल्व रही है। दोस्तों इस गवर्नमेंट की खासियत ये रही है कि इन्होंने स्टेप वाइज सारी चीज़ें की है। पहले पाँच सालों के अंदर बहुत सी चीज़ें देखी, उसकी लिस्ट तैयार की और अब उसके ऊपर सीधा डिसीजन लेना शुरू हुआ है। आपको याद होगा जनधन खाते खोले गए और आज देखिए अगर मुसीबत आई है, कोरोना आया है तो हाथों हाथ ट्रांसफ़र हो जाता है उनके अकाउंट में, जहां पैसा पहुंचता नहीं था या बिचौलिए पैसे खा जाते थे। तो इसी तरह से गवर्नमेंट पहले Make In India लाई, उसके बाद देखा कि इंडस्ट्री का क्या रूप है, कितनी सक्षम है इंडस्ट्री, फॉरेन से हमें क्या मदद मिल सकती है, वे कितना एफर्ट लगा सकते हैं हमारे लिए, ये सारी चीज़ें पहले पाँच सालों में देखी गई। उसके बाद अब दोस्तों सारी चीज़ें जब तय है तो ये पॉलिसी आई है। और आपको बता दें इसके लिए फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार बीस इक्कीस के अंदर कैपिटल प्रोक्योरमेंट के लिए दो रूट होंगे, डोमेस्टिक और फॉरेन कैपिटल प्रोक्योरमेंट अलग-अलग तरह से आएगी। और बावन हजार करोड़ रुपए का, जो कि लगभग पैंतालीस परसेंट है टोटल कैपिटल बजट का, इस साल के प्राइवेट सेक्टर के लिए रखा गया है। और दोस्तों ये सफल होगा क्योंकि ऐसा बहुत ही कम देखा गया है कि प्राइवेट सेक्टर और पब्लिक सेक्टर एक ही पेज पे हो जब कोई नई पॉलिसी या रिफॉर्म का अटेम्प्ट किया जाए। अभी अगर हम ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड की बात करें तो उसने इस चीज़ का स्वागत किया है और उसने ये भी कहा है कि आइडेंटिफाइड आइटम्स के अंदर उसे प्रोडक्शन राइट दिए जाएं, क्योंकि दोस्तों ओएफबी की अगर बात करें तो इसके इंपोर्ट कंपोनेंट बहुत ही कम है, केवल तेरह प्रतिशत है अगर हम इसका कंपैरिजन एचएएल से करें जिसके अंदर चालीस से साठ प्रतिशत बाहर से आता है। और फाइनली दोस्तों गवर्नमेंट को पता है कि क्या चीज़ें हैं जो पहले भी हमें ख़राब कर चुकी हैं और कौन सी चीज़ें अब भी हमारे लिए ख़तरा हो सकती है। इंस्टीट्यूशनल डायनामिक्स, स्ट्रक्चरल डायनामिक्स, ये चीज़ें हैं जो आइडियाज़ को ही मार देते हैं। तो ऐसे में दोस्तों पूरी तरह से गवर्नमेंट ने इसकी टाइमलाइन सेट की है और सारी चीज़ों को ध्यान में रखा जा रहा है ताकि किसी तरह की प्रॉब्लम न आए। और जिस तरह से ये धीरे-धीरे स्टेप लिए जा रहे हैं तो दोस्तों आप देखेंगे कि अगले पाँच छः सालों के अंदर इंडिया की डिफेंस इंडस्ट्री बहुत आगे चली जाएगी। इसके अंदर बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है, बस एक सही राह देने की ज़रूरत है जो कि दी जा रही है। धन्यवाद, जय हिंद।